गाइस अगर आप ट्रेडिंग करते हैं या फिर ट्रेडिंग सीख रहे हैं तो आपने फ्लैग & पोल पैटर्न के बारे में जरूर सुना होगा। एंड इस तरह से रेंज बनते तो आपने कई जगह चार्ट पे देखा होगा। पर काफी सारे न्यू ट्रेडर्स ऐसे हैं जिन्हें पता नहीं है इनके टारगेट अजम्पशंस किस तरह से लगाए जाते हैं। वीडियो को सेव कर लेना, ये लर्निंग आपके बहुत काम आएगी। तो सबसे पहले फ्लैग & पोल पैटर्न कुछ इस तरह का होता है कि एक ट्रेंडी मूव हमें देखने को मिलता है, उसके बाद मार्केट कंसोलिडेट करता हुआ एक रेंज में फंस जाता है। तो ये जो ट्रेंडी मूव हुआ है इसको कहा जाता है पोल, एंड ये जो पूरा कंसोलिडेशन होता है इसको कहा जाता है फ्लैग। एंड वापस से जब इस फ्लैग का ब्रेकआउट होता है तो जितना ये पूरा पोल की लेंथ थी इतना ही टारगेट अज्यूम करके चलते हैं ट्रेडर्स अपसाइड पे। एंड सिमिलरली हमें डाउन साइड पे देखने को मिलता है bearish flag and pole pattern में। एंड इस तरह से फ्लैग & पोल ना बनते हुए सिर्फ अगर रेंज बन रही है तो जितनी पूरी इस रेंज की लेंथ होती है उतना ही मूव हमें देखने को मिलता है इसके ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन पे। बाकी के और पैटर्न्स में ट्रेडर्स किस तरह से टारगेट अज्यूम करते हैं वो हमने लास्ट की दो रील्स में डिस्कस कर लिया है, आप चाहें तो इसको चेकआउट कर।